लाइव चर्चा का जो कार्यक्रम है वह आज जिस विषय पर है वह योग के विषय पर है। कोई योगी कैसे बने, यह प्रश्न है, यह मुख्य प्रश्न है कि योगी कोई कैसे बने और क्या योगी बनने के लिए, क्या योगी बनने के लिए पत्नी, बच्चे, घर, परिवार छोड़ना पड़ता है क्या? यह भी चर्चा में ले लेंगे आज। तो यह विषय थोड़ा सा क्यों लिया गया है, आप ये भी मैं आपको बता दूंगा कि यह विषय क्यों लिया गया है कि योगी बनने के लिए कोई योगी कैसे बने और क्या योगी बनने के लिए पत्नी, बच्चे, घर, परिवार छोड़ना पड़ेगा कि नहीं छोड़ना पड़ेगा। तो एक मान्यता है कि छोड़ना पड़ेगा, जी हाँ। तो यह छोड़ना पड़ेगा, यह मान्यता क्यों है? तो घर परिवार छोड़ना पड़ेगा या फिर अपने परिवार का त्याग करना पड़ेगा, ऐसी मान्यता बनी हुई है। इसीलिए आज किसी ने पूछा कि भाई, आज किसी आ, किसी जिज्ञासु ने, किसी एक महिला जिज्ञासु ने, उन्होंने पूछा, उन्होंने प्रश्न किया कि आप योगी बनने के लिए कहते हैं, योग करने के लिए कहते हैं, वैसे तो मैं भी योग करती हूँ, प्राणायाम करती हूँ, कपालभाति करती हूँ, सूर्य नमस्कार, कुछ आसन वगैरह मैं जानती हूँ, करती हूँ, लेकिन यह जो योगी बनने की बात है और योगी बनने के लिए कहा जा रहा है, तो योगी कोई कैसे बन सकता है? क्योंकि योगी बनने के लिए तो भाई घर बार छोड़ना पड़ेगा। उनका मानना था, उनका कहना था कि योगी बनने के लिए घर बार छोड़ना पड़ेगा, गृह त्याग करना पड़ेगा और घर बार छोड़कर ही कोई योगी बन सकता है, ऐसे तो बन नहीं सकता। वही बात कि नारी मुई घर संपत्ति नासी, मुंड मुंडाए भय सन्यासी, क्योंकि यह लोगों के जहन में बसा हुआ है। समस्या ये है, ठीक है, हम वीडियो बना रहे हैं, व्याख्यान दे रहे हैं श्रीमद् भगवत गीता से, योग सूत्र से, योग के विषय में समझा रहे हैं, बता रहे हैं, लेकिन लोगों के दिमाग में एक बात बहुत गहरी बैठी हुई है और वो यही बात है कि योगी तो घर में नहीं रहते हैं, योगी तो घर द्वार छोड़कर वन में चले जाएंगे, वो संसार छोड़ दिया करते हैं, संसार में नहीं रहते। अरे संसार कहाँ छोड़ छोड़ोगे और भला संसार कैसे छूट सकता है? संसार ना छूट सकता है और ना ही संसार छोड़ पाओगे।
क्योंकि संसार तो है ही और हमेशा रहेगा। क्या घर छोड़कर जंगल में चले जाओगे तो संसार छूट जाएगा? क्या पहाड़ों पर चले जाओगे तब संसार छूट जाएगा? संसार तो तुम्हारे मन में है, संसार तो तुम्हारे मन में हुए है, और जो मन में है वो भला कैसे छूटे? माया मुई ना मन मुआ, मरमर गया शरीर। तो ना माया मरती है ना मन मरता है, शरीर ही मरता है। संसार तो फिर भी रहता है, मृत्यु के बाद भी तुम्हारे मन में रहता है। तो यह संसार भला छोड़ने की बात, और क्योंकि अब जहन में बैठा हुआ है, दिमाग में ये बात घर कर गई है, गहराई से बैठी हुई है कि योगी बनने का मतलब तो जीवन की नीरसता है। योगी बनने का मतलब नीरस जीवन है। योगी बनने का मतलब सब कुछ छोड़ दो, परिवार छोड़ दो, रिश्ते नाते छोड़ दो, वन में चले जाओ, कहीं दूर चले जाओ। तो ऐसी मान्यता, ऐसी बातें हैं लोगों के मन में, इसीलिए बार बार सामने आती है कि योगी बनने का मन नहीं करता, योगी बनने में नीरस महसूस होता है। भला क्या सुख हो सकता है योगी बनने में, क्या आनंद हो सकता है योगी बनने में? मन के अंदर ऐसे प्रश्न उठते हैं और इसीलिए बार बार लोग प्रश्न बात करते हुए कई लोग ऐसे मिल जाते हैं, वो कह देते हैं। आज ऐसे ही एक एक जिज्ञासु एक जिज्ञासु मिल गई जिन्होंने यही प्रश्न कह दिया कि नहीं ठीक है, अपने स्वास्थ्य के लिए थोड़ा बहुत कर लेते हैं, थोड़ा स्वास्थ्य ठीक रहे, हेल्थ ठीक रहे, लेकिन ये योगी बनने का मन हमारा नहीं है, कोई योगी बनना हमारा लक्ष्य नहीं, क्योंकि योगी बनना तो मतलब कि भाई अपना घर बार छोड़ो, योगिनी बन जाओ, इधर उधर घूमना शुरू कर दो, चोला पहन लो, चोंगा टांग लो, तो इस तरह की बातें लोगों के मन में रहती हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा ऐसी कोई विचारधारा मेरी नहीं है, ऐसी कोई मेरी सोच नहीं है योगी बनने की, लेकिन मैं अपने स्वास्थ्य के लिए योग करती हूँ। तो राजा जनक योगी नहीं थे, कृष्ण योगी नहीं थे, रानी चुड़ाला योग वाशिष्ठ के अंदर उनकी कथा आती, क्या वो योगिनी नहीं थी? महारानी मदालसा, मार्कंड पुराण में उनकी कथा आती है मदालसा की, क्या वो योगिनी नहीं थी? वो रानी भी थी और योगिनी भी थी। और जो कई राजा हुए, राजा जनक हुए, इसके अलावा दूसरे कई राजा राजा राम हुए, महाराज पृथु हुए, जिनके नाम पर इस पिंड, इस ग्रह का नाम पृथ्वी है। राजा पृथु, उनकी कथा आती है महाभारत के अंदर, आप या श्रीमद् भागवत महापुराण में भी आप पढ़ सकते हैं। इस प्रकार से कई ब्रह्म ज्ञानी राजा हुए, योगी राजा हुए, जिन्होंने राजपाट संभाला, अपने कर्तव्यों की पालना की और उन्होंने छोड़ा क्या? जी हाँ, देखिए, छोड़ना पड़ता है। अब योग की क्रिया ही निरोधात्मक है। जब योग की क्रिया ही निरोधात्मक है तो निरोध तो होगा ही। तो छोड़ना पड़ता है, सब कुछ त्यागना पड़ता है, बात गलत नहीं है, बात गलत नहीं है, बात सही है। लेकिन आपके दिमाग में जो छवि बनी हुई है कि जिसने घर छोड़ दिया, जिसने परिवार छोड़ दिया, जिसने संसार छोड़ दिया और वो कहीं जंगल में चला गया, या फिर वैसे वेशभूषा उसने बना ली, वेशभूषा उसने बना ली, दाढ़ी बाल उसने बढ़ा लिए, जटिलो मुंडी लुंचित केश। आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं, क्या कहते हैं? काशायांबर बहुकृत वेश, पश्यनपि च न पश्यति मूढ़ उदर निमित्तम बहुकृत वेश। कि जटिलो मुंडी लुंचित केश, कि जटाएं बढ़ा लेते हैं लोग, मुंड मुड़ा लेते हैं लोग, काशायांबर और काशाय वस्त्र धारण कर लेते हैं। तो काशाय वस्त्र धारण कर कर साधु वेश, काशाय मतलब जो केसरिया वस्त्र होता है उसके लिए कहा जाता है। तो काशाय वस्त्र धारण कर लेते हैं और साधु वेश धारण कर लेते हैं, तो वो योगी हो गए, साधु हो गए। आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं भज गोविंदम स्तोत्र में कि यह तो योगी का इस प्रकार से होना या योगी का इस प्रकार से आपको कहना बताना, यह तो मूर्खता है। पश्यनपि च न पश्यति मूढ़, पश्यनपि च न पश्यति मूढ़, कि मूढ़ मनुष्य देखकर भी नहीं देख पाता कि उदर निमित्तम, उदर निमित्त अर्थात उदर के निमित्त, उदर हेतु, उदर पूर्ति हेतु, पेट भरने के लिए लोग ऐसा वेश धारण कर लिया करते हैं। तो इस प्रकार से चर्चा आदि गुरु शंकराचार्य ने की। कबीर ने तो बहुत कुछ कहा, तुलसीदास जी ने तो और भी बहुत कुछ कहा है। हाँ, मार्ग सोई जाके जो भावा, पंडित सोई जो गाल बजावा, मिथ्यारंभ दमरति जोई ताके संत कहे सब कोई।
ठीक, जिनके नख अरु जटा विशाला, सोई तापस प्रसिद्ध कलिकाला। जिनकी नख, जो नख बढ़ा लेंगे, जटाएं बढ़ा लेंगे, वो जो तपस्वी है, वो जो साधु है, प्रसिद्ध हो जाएगा, उसकी प्रसिद्धि हो जाएगी कि भाई बहुत पहुंचा हुआ साधु है। क्यों? क्योंकि नख बढ़ा ली उसने, जटाएं बढ़ा ली उसने, तो बहुत पहुंचा हुआ साधु हो गया। तो वेश देख मत भूलिए, पूछ लीजिए ज्ञान। गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं कि उगर ही अंत न हो ही निबाहु, काल नेमि जिमि रावण राहु। यहु कुवेश साधु सन्मानु, जिम जग जामवंत हनुमानु। जामवंत जी और हनुमान जी ने तो कुवेश धारण किया है। जामवंत जी और हनुमान जी ने कुवेश धारण किया है। तो कुवेश धारण करने के बाद जामवंत जी हनुमान जी ने कुवेश धारण किया है, लेकिन फिर भी वो साधु हैं। जिम जग जामवंत हनुमानु, यहु कुवेश साधु सन्मानु, कि अगर साधु कुवेश भी धारण कर ले, अगर साधु कुवेश भी धारण कर ले तो साधु का सम्मान है, क्योंकि कोई वेश धारण करने से कोई साधु नहीं बनता, कोई वेश धारण करने से कोई साधु नहीं बनता। यहु कुवेश साधु सम्मानु। लेकिन लोग वेश प्रपंच में बड़ा विश्वास करते हैं। और दूसरा, कई बार साधुओं के मन में भी होता है कि अगर वेश ही धारण करेंगे तो हमें गुरु कौन मानेगा। भाई लोगों से अगर आपको गुरु मनवाना है तो वेश तो धारण करना पड़ेगा। तो अपने आप को गुरु मनवाने की वासना हवस ये बनी रहती है। गुरुपद की वासना, दूसरों से सम्मान लेने की वासना। सच्चाई यह है कि जब तक तुम दूसरों से सम्मान लेने के उसमें रहते हो तब तक तुम गुलामी की ओर बढ़ते जाते हो, दासता की ओर बढ़ते जाते हो। इसीलिए यहीं पर आदमी जो है उसे सब स्वीकार करे, इस चक्कर में ही वो बहुत बड़ी बड़ी गलतियां कर देता है कि उसे सब स्वीकार कर ले। तो इसीलिए योगी बनना, योगी बनना, चले हमारा विषय जो है योगी बनना, योगी बनने का अर्थ क्या है? योगी बनने का अर्थ क्या? घर छोड़ दिया, परिवार छोड़ दिया। हाँ, योगी, योग जो है वो निरोधात्मक क्रिया है, निरोधात्मक क्रिया है। तो निरोध का अर्थ ही है कि रोकना, छोड़ना, त्याग करना। तो निरोध का तो अभिप्राय ही यही है। तो निरोध में तो यही होगा ना, त्याग तो करना पड़ेगा। लेकिन कैसा त्याग?
कहते हैं कि एक बार स्वामी विवेकानंद किसी गांव में गए, किसी गांव में गए, वह कुछ प्रवचन आदि करने के लिए, कुछ लोगों को समझाने के लिए गए। तो वहां पर एक व्यक्ति था, उसने स्वामी विवेकानंद को साष्टांग दंडवत प्रणाम किया, उनके चरणों में प्रणाम किया और प्रणाम कर कर पूछा, प्रणाम करके कहा कि मेरा प्रणाम स्वीकार करें और मुझ पर कृपा करें। तो स्वामी जी ने उससे पूछा कि तुमने मुझे क्यों प्रणाम किया, क्या देख के प्रणाम किया? तो उस व्यक्ति ने कहा कि अरे मैंने आपके, आप पहुंचे हुए संत महात्मा हैं, आपने घर बार छोड़कर आप यहाँ पर समाज की सेवा में हमारे गांव में आए हैं और हमें जीवन के बारे में, अध्यात्म के विषय में समझाने के लिए आए हैं। आप हमें जीवन के बारे में, अध्यात्म के विषय में समझाने के लिए आए हैं, तो आप बहुत बड़े त्यागी हैं। आपने संसार के सुख त्याग दिए, आपने घर बार त्याग दिए, आपने धन दौलत सब कुछ तो छोड़ ही दिया और हमारे गांव में आए हैं। तो स्वामी विवेकानंद ने कहा कि नहीं नहीं, मुझसे बड़े त्यागी तुम हो, मुझसे बड़े त्यागी तुम हो। अब उसको बड़ी हैरानी हुई कि मैं कैसे त्यागी भाई, मैं तो कोई त्यागी व्यक्ति हूं नहीं। तो उसने स्वामी विवेकानंद से पूछा कैसे, किस प्रकार से आप कहते हैं कि मैं त्यागी हूं? तो स्वामी जी ने उसे उत्तर देते हुए कहा कि अरे भाई, मैंने तो वो त्यागा जो मेरा था ही नहीं और जो मेरे साथ रह नहीं सकता है हमेशा, कभी ना कभी छूट जाता, कभी ना कभी फिसल जाता, कभी ना कभी साथ छूटता, लेकिन तुमने तो उसको त्याग के रखा है जो तुम्हारा है, जो तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ता और जो तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ेगा, यहां तक कि मृत्यु के बाद भी जो छूटने वाला नहीं है, जो हमेशा तुम्हारा साथ निभाने वाला है, तुमने उसका त्याग करके रखा है। उस व्यक्ति ने कहा कि स्वामी जी आपकी बातें मुझे समझ में नहीं आती, कृपया समझाएं। तो स्वामी विवेकानंद ने उसे समझाते हुए कहा कि जो हमेशा हमारे साथ है वो हमारी आत्मा है। लोगों ने अपनी आत्मा को छोड़ के रखा है, उन्हें आत्मा का कोई ज्ञान नहीं, उन्हें आत्मा से कोई लेना देना नहीं, कोई मतलब नहीं। वो धर्म में भी जाते हैं तो मात्र संसार के लिए जाते हैं, संसारिक भोगों के लिए जाते हैं, धार्मिक बनते हैं या पूजा करते हैं या योग करते हैं। तो त्याग तो होना है, अगर योगी बनना है तो त्यागना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। क्या त्यागना पड़ेगा, क्या छोड़ना पड़ेगा? क्या परिवार छोड़ना पड़ेगा? अगर परिवार ही छोड़ना था तो अर्जुन तो छोड़ने के लिए तैयार था। अर्जुन तो कह रहा था कि मैं ब्रह्मचारी बनने के लिए तैयार हूं, सारा जीवन भिक्षा मांगकर बिता दूंगा।
सारा जीवन भिक्षा मांगकर बिता दूंगा, मुझे युद्ध नहीं करना है। हे कृष्ण, मुझे युद्ध में मत लगाइए। भगवान कृष्ण कहते हैं यह तो मिथ्या आचरण हो जाएगा और योगी कभी मिथ्याचारी नहीं होते। तस्माद योगी भवार्जुन, अर्जुन तो योगी बन जा, अर्जुन तो योगी बन जा। एक तरफ योगी बनने के लिए कहते हैं, फिर ब्रह्मचारी जीवन अपनाने से भी मना करते हैं। कहना क्या चाहते हैं अर्जुन को समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि अर्जुन के दिमाग में भी वही बात थी, अर्जुन के दिमाग में भी वही बात थी। तो कई बार हम ना तर्क देते हैं अपनी कमजोरियों को छुपाने के लिए, हम अपनी कमजोरियों को छुपाने के लिए तर्क देना शुरू कर देते हैं और अर्जुन भी वही काम कर रहा है। अरे भाई मैं ब्रह्मचारी बन जाऊंगा, भिक्षा मांग के जीवन व्यतीत कर लूंगा। वो कहना चाहता है कि मैं कोई सुकून के लिए, आराम के लिए नहीं युद्ध से भागना चाहता हूं। लेकिन सत्य यह है कि उसकी हालत खराब है। युद्ध भूमि में अपना पूरा कुटुंब खड़ा है, अपना पूरा परिवार खड़ा है, और यह देखकर अर्जुन की हालत खराब हो रखी है। धर्म युद्ध करना मुश्किल हो गया है। कहानी सुनना बहुत आसान है, सुनिए, समझिए। महाभारत की कहानी सुनना बहुत आसान है, लेकिन कभी खुद को अर्जुन की जगह रखिए और देखिए कि आपका पूरा परिवार ही युद्ध भूमि में एक दूसरे को मारने के लिए खड़ा है। फिर अर्जुन की स्थिति पता चलेगी, अर्जुन की क्या हालत थी उस समय। और अर्जुन व्यक्त कर रहा था, कह रहा था, कृष्ण समझा रहे हैं तो योगी बन जा, तस्माद योगी भव अर्जुन, क्योंकि योगी इसकी चिंता नहीं करते। तो अर्जुन से जब योगी बनने के लिए समझाया जा रहा तो अर्जुन कह रहा मैं ब्रह्मचारी बन जाता हूं, सारा जीवन भिक्षा मांगकर गुजार दूंगा, बिता दूंगा, क्या दिक्कत है। यह बात अर्जुन कहता, कृष्ण कहते नहीं नहीं, यह तो मिथ्या आचरण होगा, तू तो मिथ्याचारी कहलाएगा। फिर ये तुझे किसने कह दिया कि कोई सारा जीवन ब्रह्मचारी और इस तरह से बनकर भिक्षा मांगेगा तो योगी हो जाएगा? यह भ्रम तूने कैसे पाल लिया और यह भ्रम तुझे कैसे हो गया कि इसको योगी कहते हैं? वही कृष्ण अर्जुन से समझाते हैं। छठे अध्याय में क्या कहते हैं अर्जुन को समझाते हुए, अनाश्रितः कर्म फलम कार्यम कर्म करोति यः ससन्यासी च योगी च न निरअग्निर्च अक्रिया। अर्थात जो पुरुष कर्म फल का आश्रय न लेकर करने योग्य कर्म करता है, जो जरूरी कार्य है उसको करता है, लेकिन कर्म फल का आश्रय नहीं लेता, कर्म फल में उसकी आसक्ति नहीं होती कि ऐसा करूंगा तो ऐसा फल मिलेगा, इस बात की बिना चिंता किए जो सामने करने योग्य कर्म करता है, जो उसका कर्तव्य कर्म है उसको करता है, वही सन्यासी है, वही योगी है। ससन्यासी च योगी।
मात्र अग्निकर्म का त्याग कर देने से, अग्निकर्म यहां कहने का तात्पर्य है गृहस्थ कर्म, मात्र अग्निकर्मों का त्याग कर देने से, क्योंकि गृहस्थ में कई प्रकार की पंच अग्नियों का वर्णन आता है और इन अग्नियों के साथ रहना पड़ता है, तो मात्र अग्निकर्म का त्याग कर देने से, मात्र अग्निकर्म का त्याग कर देने से कोई सन्यासी नहीं हो जाता, कोई योगी नहीं हो जाता। जो निष्काम भावना से कर्म करता है, करने योग्य सारे कर्म करता है, कर्म फल के प्रति आश्रित नहीं रहता है, और जो भी करने योग्य कर्म उसके सामने आया है वह उसको करता है, वह सन्यासी है, वह योगी है। तो कर्म के संदर्भ में वो योगी है। छठे अध्याय में वो और DHYAN YOG, संयम योग, ना, आत्म संयम योग नामक अध्याय, वह कहते हैं कि बहुत अधिक खाने वाला बिल्कुल नहीं खाने वाला, बहुत अधिक सोने वाला बिल्कुल नहीं सोने वाला, इनके द्वारा योग नहीं होता। जो संतुलन बनाकर रखते हैं वो योगी हैं, संतुलन के साथ जीवन जीते हैं वो योगी हैं। प्रकृति अपना रहस्य उनके सामने प्रकट करती है, प्रकृति अपना रहस्य उनके समक्ष प्रकट करती है। तो योगी होना वास्तव में क्या है? योगी होना वास्तव में क्या है? क्या योगाभ्यास करना, आसन आदि करना, सूर्य नमस्कार जो प्रतिदिन करता हो, चक्रासन, धनुरासन, भुजंगासन, मर्कटासन, शीर्षासन, ये सब करता हो, कपालभाति करता हो, क्या वह योगी है? जी नहीं। क्या इसी से योगी होना प्रमाणित हो जाता है? जी हाँ, यह योगिक क्रियाएं हैं, करनी चाहिए, मन के लिए, शरीर के लिए, आध्यात्मिक उन्नति के लिए सहायक है, ये सब सहायक है। परंतु सबसे बड़ी बात कि योग की समझ विकसित होनी चाहिए, योग की अंडरस्टैंडिंग विकसित होनी चाहिए, और वही कृष्ण अर्जुन के अंदर एक समझ को विकसित कर रहे हैं। सबसे पहले अगर आपके अंदर योगी होने की समझ विकसित नहीं है तो आप योगी नहीं हो सकते। अब चाहे आप किसी आश्रम में चले गए हो घर बार छोड़कर, या जंगल में रहते हो, या पहाड़ों में रहते हो, या तपस्या कर रहे हो। अब शुकदेव मुनि हैं, शुकदेव मुनि गर्भ योगेश्वर कहलाए, तपस्या करने निकल गए, कहते जन्म लेते ही भागे तपस्या करने के लिए। तो तपस्या करने निकल गए, कठोर तपस्या उन्होंने कर दी, लेकिन फिर भी उनके अंदर वो योगी वाली समझ विकसित नहीं हो पाई, वो ज्ञान नहीं हो पाया। कहते हैं वैकुंठ से वापस लौटना पड़ा और वो गए अपने देवऋषि नारद के पास। देवऋषि नारद ने वेदव्यास जी के पास भेजा। वेदव्यास जी के सुपुत्र थे वो। वेदव्यास जी ने कहा कि मेरी बात मानेगा नहीं है, और रही बात इसको तपस्वी होने का अहंकार बहुत है। चलो गृहस्थ तो वेदव्यास जी भी गृहस्थ ही थे, हमारे ऋषि मुनि एक संतुलन में जीवन जीना जानते थे, इसलिए वो योगी थे। गृहस्थ थे तभी तो सुखदेव मुनि उनके पुत्र हुए। तो लेकिन सुखदेव जी ब्रह्मचारी थे, बाल ब्रह्मचारी, बचपन से, जन्म ब्रह्मचारी, जन्म से ही। तो अब सुखदेव मुनि वेद व्यास जी के पास जब पहुंचे तो वेद व्यास जी ने सोचा कि ऐसे मानेगा नहीं, इसका अहंकार टूटना भी बहुत जरूरी है। जो तपस्वी होने का एक ऐठन है वो खत्म होना जरूरी है कि मैं तपस्वी हूं, मैं बहुत बड़ा तपस्वी हूं, ये खत्म होना जरूरी है। और इसी उद्देश्य से वेद व्यास जी ने उन्हें कहा कि तुम महान तत्वज्ञानी राजा जनक के पास जाओ, तुम राजा जनक के पास जाओ, वही तुम्हें ज्ञान देंगे, वही तुम्हें समझाएंगे कि योग क्या है, तत्व क्या है, अध्यात्म क्या है, वही तुम्हें समझाएंगे, इसलिए तुम उन्हीं के पास जाओ। और सुखदेव मुनि को बड़ी हैरानी हो कि बताओ, मैं तो तपस्वी और वो राजा बाल ब्रह्मचारी, मेरी एक भी पत्नी नहीं और उसकी पत्नियां, और मैं, मेरा कोई राज्य नहीं और उसका इतना बड़ा राज्य। मैंने अपना सारा जीवन तपस्या में लगाया, मैंने अपना सारा जीवन साधना में लगाया, और वो तो राजपाट में मस्त, भला मुझे क्या ज्ञान देगा। मैंने तो अपना एक एक क्षण इसी चीज में लगा दिया और वो राजपाट में मस्त, वो मुझे कैसे ज्ञान दे सकता है। अब ये बात हजम ना हो सुखदेव मुनि को, ये स्वीकार ना हो कैसे भी। तो कहते हैं कि राजा जनक के पास गए और जाकर वहां पर जो द्वारपाल था, जो दूत था, उससे बोले कि भाई मुझे राजन से मिलना है, उनसे आध्यात्मिक चर्चा करनी है, मुझे तत्व चर्चा करनी है, मुझे पूछ के आओ कि कब समय देंगे। द्वारपाल गया, वो लौटकर वापस आया, उसने कहा कि देखिए राजा के महल तक, राजा के कक्ष तक सात द्वार हैं, आपको प्रतिदिन एक द्वार पार करना है, प्रतिदिन एक द्वार पार करना है और सातवें दिन जाकर महाराज आपसे मिलेंगे, सातवें दिन जाकर महाराज आपसे मिलेंगे। सुखदेव मुनि ने कहा कि कैसा राजा जिसको मिलने का भी समय नहीं है, एक ऋषि से, एक तपस्वी से जिसको मिलने का समय नहीं है, भला वो क्या जानता होगा तत्व ज्ञान और ब्रह्म ज्ञान, उसे क्या पता होगा।
तो इस प्रकार से सुखदेव के मन में आ गया, सुखदेव मुनि के मन में आ गया और वो वहां से चले गए। नहीं मुझे नहीं, मुझे नहीं चाहिए ज्ञान व्यान। चले गए अपने पिता वेदव्यास के पास। अब जब वेदव्यास के पास गए तो वेदव्यास जी ने पूछा कि भाई तुम्हें ज्ञान व्यान मिला, कुछ हुआ? तो सुखदेव मुनि ने कहा कि नहीं नहीं, राजा के पास समय ही कहाँ है, राजपाट में इतना मस्त है वो, इतना अहंकार, मुझे खबर भिजवा दिया कि सात दिन बाद मिलूंगा, सात द्वार से एक एक दिन पार करते हुए पहुंचो। अरे जिसको है ही नहीं कि तपस्वी का सम्मान करे, ऋषि पुत्र का सम्मान करे, ऐसे राजन के पास क्या ज्ञान होगा? वेद वेद व्यास जी ने कहा कि तुझे पता भी है कुछ, जिसका दर्शन करने स्वयं श्री कृष्ण चले आए द्वारिका से। भागवत महापुराण में कथा आती कि स्वयं द्वारिका से श्री कृष्ण राजा जनक का दर्शन करने जाते हैं। हाँ, थोड़ा सा आपके मन में यहां प्रश्न उठेगा कि त्रेता में जनक थे तो ये द्वापर में कहां से आ गए, ये द्वापर में जनक कहां से आ गए? ये प्रश्न, चलो इसको भी सॉल्व कर देते हैं चलते चलते। जी हाँ, त्रेता में राजा जनक, मिथिला नरेश राजा जनक, माता सीता जो कि आद्या शक्ति, क्या साक्षात ब्रह्म शक्ति की ही, गोस्वामी तुलसीदास जी ने तो उनको साक्षात ब्रह्म शक्ति माना है सीता जी को। तो सीता जी का जन्म हुआ जहां पर मिथिला नगरी में, मिथिला राज्य में, तो राजा जनक उस समय राजा जनक हुए थे, लेकिन वह जनक अलग थे। तो मिथिला नरेश को ही जनक कहा जाता था, लेकिन मिथिला के गद्दी पर कोई भी नहीं बैठ सकता था। जो विदेह होता था, जो सांसारिक मोह माया से ऊपर उठ गया होता था और ऊपर कोई जबरदस्ती नहीं उठा होता था। कई बार लोग जबरदस्ती उठने की बात करते हैं। आजकल क्या है ना कि लोग बाहर से, एक गांव में मुझे जाने का मौका मिला, एक व्यक्ति था, वो बिल्कुल चुपचाप शांत रहता था। लगभग दस पंद्रह वर्ष पहले की बात है। गांव में गए, वहां एक व्यक्ति चुपचाप शांत रहता था, ज्यादा बोलता चलता नहीं था, उसको जो बुलाए वो चुपचाप सुनता था, किसी को कोई जवाब भी नहीं देता था। तो मैंने पूछ लिया कि भाई कुछ बताओ अपने बारे में। तो गांव के कुछ दूसरे लोग थे, उन्होंने कहा कि अरे यह भगत आदमी है, भगत मतलब जो कुछ बोलता नहीं है, जो चुपचाप रहता है, कुछ करता नहीं है, लोगों की दया पर निर्भर है, वो भगत है।
ये सब चीजें लोगों ने, ये भगत है, जो दाढ़ी बाल बढ़ा लिया वो योगी हो गया, सारी परिभाषाएं तो गड़बड़ कर रखी हैं, सारे अर्थों का अनर्थ कर रखा है, तो कहां से समझ में आएगा? कोई बात समझ में आने वाली नहीं है। तो जनक जो द्वापर में हुए, जो जनक द्वापर में हुए वो दूसरे जनक थे, और भागवत महापुराण में दोनों जनक का वर्णन है। जब श्रीमद् भागवत महापुराण में राम अवतार का वर्णन आता है चौबीस अवतारों में, तो वहां पर वहां पर सीता जी के पिता का वर्णन आता है। और जब द्वापर में जिससे जिसका दर्शन करने भगवान कृष्ण स्वयं जाते हैं, कृष्ण जो है द्वारिका से चलकर मिथिला नगरी जाते हैं राजा जनक के दर्शन करने के लिए। जनक ने कभी नहीं आते कृष्ण के पास, लेकिन कृष्ण को जाना पड़ता है। तो जनक की इतनी महिमा थी, इसलिए तत्व ज्ञान अद्वैत, विशेष करके अद्वैत का सूत्रधार, जो सूत्र वहां से निकलता है। वैसे तो अद्वैत वैदिक विचारधारा है, परंतु राजा जनक से और अष्टावक्र ऋषि के चर्चा से जो वहां से जो चर्चा होती है वही परंपरा आगे बढ़ती है, और वही परंपरा जनक के शिष्य हुए शुकदेव मुनि, शुकदेव मुनि के शिष्य हुए योगी गौड़पाद, जिन्होंने मांडुक्य कारिका का मांडुक्य उपनिषद का विस्तार विस्तार करके मांडुक्य कारिका लिखी, और योगी गौड़पाद के शिष्य हुए गोविंदपाद, और गोवि, योगी गोविंदपाद के शिष्य हुए आदि गुरु शंकराचार्य। जो लोग जानते होंगे आदि गुरु शंकराचार्य के गुरु के विषय में, गोविंदपाद उनका नाम था। ठीक, तो यह अद्वैत की परंपरा इस तरह से चली है, जनक से चली है। तो राजा जनक, कृष्ण दर्शन करने जाते हैं राजा जनक के, और वही राजा जनक जो कि शुकदेव के गुरु भी हुए। तो वेद व्यास जी यही समझाते हैं शुकदेव मुनि को कि अरे जिसका दर्शन करने के लिए कृष्ण को चल के आना पड़ा, तो उसके बारे में कहता है कि उसको ज्ञान नहीं है, वो राजपाट में मस्त है। ठीक है, तो शुकदेव मुनि को बड़ा लगता है कि भाई ये कैसी बात है कि स्वयं द्वारकाधीश कृष्ण आए हो दर्शन करने के लिए राजा जनक के, और मैं उनको आ, ऐसे, तो फिर शुकदेव मुनि को बड़ी बात लगी। ठीक है, वेदव्यास जी ने कहा कि ज्ञान देने गए थे या ज्ञान लेने गए थे? अगर ज्ञान लेने गए थे तो जैसा कहा जा रहा था वैसा करते, अगर ज्ञान लेने गए थे तो जैसा तुम राजा जनक गुरु हुए तुम्हारे, तुम उनसे ज्ञान लेने गए हो, तो जैसी उनकी आज्ञा है वैसे करो।
लेकिन आजकल एक और लोगों के अंदर समस्या, आजकल हर व्यक्ति शॉर्टकट में चाहता है हर चीज। कोई सुखदेव बनने के लिए तैयार नहीं, कोई नचिकेता बनने के लिए तैयार नहीं। नचिकेता तीन तीन दिन तक भूखे प्यासे यमराज के द्वार पर प्रतीक्षा करते रहे, प्रतीक्षा करते रहे कि मुझे यमराज आएंगे और मेरे प्रश्नों का उत्तर देंगे। कठोपनिषद में यह वर्णन, आप कठोपनिषद के प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें ये पूरी कथा मैंने सुनाई है। तीन दिन तक नचिकेता जो है प्रतीक्षा करते रहे, वो भी भूखे प्यासे, बिना कुछ अन्न जल ग्रहण किए। उनसे पूछा भी नहीं गया कि तुमको भूख लगी है कि नहीं लगी है, प्यास लगी है कि नहीं लगी है। तीन दिन बाद यमराज अपना द्वार खोलते हैं और तब उनसे पूछा जाता है कि तुम कौन हो, क्यों आए, क्या उद्देश्य है। तो फिर तीन वरदान मांग सकते हो, तीन दिन तुम मेरे कारण भूखे रहे हो, वरदान मांग सकते हो। नचिकेता मांगते हैं, पहला कि मेरे पिता मुझसे प्रसन्न हो जाए, दूसरा अग्नि का रहस्य, देवताओं का रहस्य क्या है। हर व्यक्ति जानना चाहता है कि देवता कौन है और परमात्मा कौन है। यह भ्रम है कि आप कुछ लोग देवता को ही परमात्मा मान ले। जैसे कुछ लोग कहेंगे कि भाई इतने सारे भगवान हैं हिंदुस्तान में, हिंदुओं में। अरे इतने सारे कोई भगवान नहीं है, देवता है, बिल्कुल देवता अनंत है, अनेकों संख्या में, तैतीस करोड़ नहीं, तैतीस करोड़ से भी कई ज्यादा है। इसके ऊपर भी मैं पहले चर्चा कर चुका हूं, शास्त्र प्रमाण के साथ बता चुका हूं कि तैतीस करोड़ वाली गिनती के में उल-, उलझना मत। या तैतीस कोटि, कुछ लोग बोलेंगे तैतीस कोटि है, जी नहीं, तैतीस कोटि भी कुछ नहीं होता। देवता, देवताओं की संख्या अनगिनत है, क्योंकि देवता भाव रूप है। माता पिता को भी हमारे यजुर, यजुर्वेद के अंदर मातृदेवो भव पितृदेवो भव ऐसे करके और बताया गया है। अब सोच लो, माता और पिता के रूप में तो हर व्यक्ति का अलग अलग देवी देवता हो गए फिर तो, ठीक है। तो इसीलिए ये तैतीस कोटि के चक्कर में भी मत पड़ो, भ्रम है बहुत बड़ा जो लोग तैतीस कोटि के चक्कर में पड़े हुए हैं। अध्ययन कोई ऊपर से छिछला अध्ययन है। मुझे भी पोस्ट आते हैं कि फलाना ये, ये वसु इतने हो गए, आदित्य इतने हो गए। अरे भाई तुमने माता पिता को तुमने लिया ही नहीं है, पृथ्वी को तो तुमने उसमें लिया ही नहीं है, ठीक है। तो कई देवी देवताओं को तुमने छोड़ दिया उसमें, तो फिर क्या वो देवता नहीं है क्या? वो भी तो देवता है, वो भी तो देव देव ही कहलाएंगे। तो गलत कॉन्सेप्ट है। समस्या यही है कि हिंदू समाज में इतना ज्यादा गलत कॉन्सेप्ट फैला हुआ है, अर्थ का अनर्थ इतना ज्यादा फैला हुआ है कि अब अर्थ समझाने में बार बार बातों को रिपीट करके बताना पड़ता है।
भयंकर रूप से अर्थ का अनर्थ हो रखा है। तो यह विषय हमें समझना चाहिए। तो नचिकेता तीन दिन तक प्रतीक्षा करते रहे, देव के बारे में, नचिकेत अग्नि के बारे में उन्हें समझ में आया। उस अग्नि देव का ही नाम नचिकेत के नाम से यमराज ने रख दिया, नचिकेत अग्नि। और फिर आखिरी प्रश्न, आत्मा क्या है? वह कौन सा तत्व है जो मृत्यु होने के बाद भी रहता है? वह कौन सी शक्ति है जो संपूर्ण जीवों के अंदर जीवन का संयोग करता है? अब नचिकेता के जब ऐसे प्रश्न हो, होने लगे तो यमराज ने कहा कि नहीं नचिकेता, तुम इसके लिए अभी बालक हो, तुम इस विषय के लिए अभी बालक हो, अभी तुम्हारी उम्र कम है, थोड़ा सा और बड़े हो जाओ। माना कि तुम बालक होते हुए भी तुम वृद्धों जैसी बातें करते हो, तुम्हारी वाणी में बहुत ही परिपक्वता है और तुम्हारे विचारों में बहुत परिपक्वता है, परंतु फिर भी मैं तुम्हारी उम्र को देखकर मुझे लगता है कि तुम अभी इस प्रश्न के लिए बालक हो, इसको रहने दो, उस आत्म तत्व के बारे में मत पूछो, मत प्रश्न करो, मैं यह तुम्हें नहीं दे पाऊंगा, कुछ और मांग लो। नचिकेता जो है बोलते कि नहीं, मुझे तो यही जानना है। यमराज फिर कहते कि नहीं, तुम सारा पृथ्वी का राज मांग लो, मैं तुम्हें पूरी पृथ्वी का राज देने के लिए तैयार हूं। लालच देना शुरू कर दिया। देखा कि नचिकेता मानने वाला नहीं है, तो यमराज ने कहा कि मैं तुम्हें पृथ्वी का पूरा राज दे देता हूं, तुम वो मांग लो। देखा कि नहीं, तो फिर स्वर्ग का भी राज ले लो, तीनों लोकों का राज ले लो तुम, रिद्धि सिद्धि सब ले लो तुम, मैं सब देने के लिए तैयार हूं तुमको, लेकिन ये आत्मज्ञान की बात रहने दो, ये रहने दो। नचिकेता ने कहा कि नहीं, ये तो मैं, ये तो मुझे वैसे भी मिल जाएगा, जब मैं आपकी शरण में आ गया हूं तो पृथ्वी का राज मिलना और मुझे जब देवताओं का ज्ञान हो गया है तो फिर मुझे कुछ मिलना मेरे लिए मुश्किल तो नहीं होगा, लेकिन आप मुझे ये दीजिए क्योंकि ये दुर्लभ है, यह दुर्लभ है और आप इसको देने से बचना चाहते हैं, इसलिए कृपया करके मुझे ये दीजिए, मुझे यही चाहिए, आत्मा का ही ज्ञान चाहिए। और जिस दिन मुझे ये मिल जाएगा तो फिर लोक परलोक का साम्राज्य और सुख वैभव समृद्धि कौन सी बड़ी चीज है, कौन सी बड़ी चीज है। अंततः नचिकेता की इच्छा शक्ति के सामने यमराज को झुकना ही पड़ा और उन्होंने उसे ज्ञान दिया। तो जो प्रतीक्षा ही नहीं करना चाहता, जो रुकना ही नहीं चाहता।
वो भला क्या प्राप्त करेगा, वो क्या प्राप्त करेगा। इसीलिए जो गुरु हुआ करते थे, इस बात की राजा जनक को इस बात की चिंता नहीं है, क्योंकि राजा जनक किसी के गुलाम नहीं है, राजा जनक किसी के दास नहीं है। सुखदेव मुनि उनके बारे में क्या सोचते हैं क्या नहीं सोचते हैं, जनक को कोई फर्क नहीं पड़ता। वो जैसे हैं वैसे हैं, लेकिन योगी हैं, विदेह हैं। ठीक, कृष्ण जैसे हैं वैसे हैं, वैसे ही वो योगेश्वर हैं। और वो अर्जुन से भी कह रहे हैं कि तू योगी बन लेकिन युद्ध कर। अर्जुन कह रहा है कि नहीं, मैं तो कमंडल लेकर जाऊंगा, भिक्षा पात्र लेकर मैं भिक्षा मांगूंगा। अर्जुन के मन में भी यही भ्रम था कि योगी बनना है तो भाई ऐसे बनना पड़ेगा। लेकिन कृष्ण समझा रहे हैं कि नहीं, यह कोई योग नहीं है, इसे कोई योग नहीं कहते। यद्यपि आदि गुरु शंकराचार्य ने काषाय वस्त्र धारण किया, संभवतः मुंडित सिर भी धारण किया उन्होंने, लेकिन फिर भी वो बोल रहे हैं कि वस्त्र देखकर, मुंडा हुआ सिर देखकर, जटाएं देखकर किसी को साधु मत समझ लेना, किसी को संत मत समझ लेना, क्योंकि समझ तो ज्ञान से ही आने वाली है। तो मात्र वेश देखकर मत समझ लेना। ये वो भी समझा रहे हैं, इसीलिए समझा रहे हैं क्योंकि ऐसा होता है। इसलिए योगी होना, वास्तव में योगी होना क्या है? निरोधात्मक क्रिया है। निरोध तो होगा इसमें, चित्त वृत्ति निरोध, महर्षि पतंजलि कहते हैं योगस चित्त वृत्ति निरोध, जो चित्त वृत्तियों का निरोध करता है, जो चित्त वृत्तियों को अपने नियंत्रण में रख, रखता है, ठीक, जो चित्त वृत्तियों का निरोध करता है, चित्त वृत्तियों को अपने नियंत्रण में रखता है, जो संयम में रहता है, जिसके एक एक विचार उसके अपने कंट्रोल में चलते हैं, नियंत्रण में चलते हैं, जो ना बहुत अधिक खाने वाला है, जो ना बहुत अधिक सोने वाला है, जो ना बहुत अधिक जागने वाला है, ठीक, और जो ना बिल्कुल खाना छोड़ेगा, जो ना बिल्कुल ही सोना छोड़ेगा, जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं करता वो, जो संयम में रहना जानता है। अब संयम में रहना छोटी सी बात है कि भाई हाँ, संयम में खाना चाहिए, संयम में रहना, जी नहीं, संयम से ही सिद्धि आती है, संयम से ही सिद्धि होती है। तो संयम से सिद्धि संपन्न कोई बन सकता है।
ठीक? तो इसीलिए योगी होना मुख्य रूप से एक समझ है। आप संतुलन, योग का उद्देश्य है चित्तवृत्ति का निरोध कर कर, क्लेशों का निरोध कर कर, तीन गुणों की संतुलन की अवस्था में पहुंचना। तीन गुणों के असंतुलन से ही सृष्टि है, तीन गुणों के असंतुलन से ही सृष्टि है, तीन गुणों के असंतुलन से ही जीवन है, तीन गुणों के असंतुलन से ही जीवत्व है। हम जीव हैं, असंतुलन का परिणाम है यह। इसलिए योगी अपने स्वरूप में जाता है, तदद्रष्टु स्वरूपे अवस्था नाम, स्वरूप की अवस्था को प्राप्त करता है। उसका प्राप्त किसी आसमानी ताकत को प्राप्त करना उसका लक्ष्य नहीं है। उसका लक्ष्य है अपनी आत्मा में ही स्थित होना। तदद्रष्टु स्वरूपे अवस्था नाम, स्वरूप की अवस्था में पहुंचना। In the state of your real self, in the state of your real self, अपने रियल सेल्फ की अवस्था में पहुंचना, यह योग का उद्देश्य है। तो योग संतुलन का नाम है, चारों तरफ से एक संतुलन की अवस्था को बनाना, संतुलित अवस्था में रहना, बैलेंस स्टेट में बने रहना हमेशा। कौन सा बैलेंस स्टेट? कभी इधर की आसक्ति, कभी उधर की आसक्ति, कभी ये करना है, कभी वो। अरे आप जितना भी सोच रहे हो, कोई परेशान है कि उसके पास धन नहीं है, कोई परेशान है कि उसकी शादी नहीं हो रही है, विवाह नहीं हो रहा है, कोई परेशान है कि उसे धन का नुकसान हो रहा है, कोई परेशान है उसके पास नौकरी नहीं है, कोई परेशान है उसके पास नौकरी तो है लेकिन प्रतिष्ठा नहीं है, कोई परेशान है कि उसके पास सुंदर शरीर नहीं है, अच्छा रूप नहीं है उसके पास। तो कई बातें को, तो ये जितनी भी परेशानियां हैं ये प्रकृति ने पैदा की है, ये सब प्रकृति का खेल है। प्रकृति आपको उलझाए रखना चाहती है, इसी में आपको असंतुलित अवस्था में रखना चाहती है। लेकिन योग कहता है कि संतुलित हो जाओ। प्रकृति आपको असंतुलित अवस्था में रखना चाहती है और योग कहता है संतुलित हो जाओ, संतुलन में आ जाओ, पूर्ण संतुलन, तीन गुणों का संतुलन मतलब कैवल्य, मोक्ष। जहां तीन गुणों का संतुलन हो जाएगा, जहां तीन गुण सम हो जाएंगे, वहां जीवन नहीं रहेगा, वहां सृष्टि नहीं रहेगी।
वहां पूर्णता हो जाएगी, क्योंकि सृष्टि अपूर्णता का नाम है, जीव अपूर्णता का नाम है, ज्ञान अपूर्णता का नाम है। ज्ञान होना भी अपूर्ण अवस्था है। पूर्णता में कोई ज्ञान नहीं है, कोई अज्ञान नहीं है, कोई लाभ नहीं, कोई हानि नहीं, वह पूर्ण अवस्था। इसलिए मोक्ष पूर्णता है, कैवल्य जीव की पूर्णता है, समंदर सागर नदी की पूर्णता है। नदी समंदर में जाकर अपने आप को खो नहीं देती है, बल्कि वो पूर्ण हो जाती है। ठीक, तो यह है ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णाद पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेव वशिष्यते। तो यह पूर्णता कैवल्य से, योग से प्राप्त होती है। तो योग करने का योगी वो है जिसके अंदर योग की समझ पैदा हो गई है, अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है कि मुझे ऐसे जीवन जीना है, योग के अनुसार मुझे जीवन जीना है। योग के अनुसार जीवन जीने का मतलब ये नहीं कि सुबह सुबह उठोगे, सूर्य नमस्कार करोगे तभी योगी कहलाओगे, जी नहीं। जीवन में एक संतुलन को बनाए रखने की कला, जीवन में एक संतुलन को बनाए रखने की कला। अब उस संतुलन को बनाए रखने के लिए सूर्य नमस्कार भी करो, उस संतुलन को बनाए रखने के लिए प्राणायाम भी करो, नेति धोती नौली बस्ती कपाल भाती त्राटक षडकर्म जिसे बोलते हैं, ये सब करना चाहिए। लेकिन उद्देश्य ये सब करना नहीं है, या उद्देश्य शरीर की बलिष्ठता या शरीर का सौंदर्य भी नहीं है। उद्देश्य है संतुलन की अवस्था को बनाए रखना, अपनी अखंडता को बनाए रखना। और राजा जनक के अंदर यही था। तो इसीलिए योगी बन, यही कृष्ण अर्जुन को समझाने में लगे हैं कि तू अपना संतुलन खो रहा है, तू अवसाद से ग्रसित हो रहा है, तू डिप्रेशन में जा रहा है, तू उल्टी सीधे बातें कर रहा है, मोहग्रस्त होकर नपुंसकों जैसी बातें कर रहा है, तू अपना संतुलन खो रहा है। अपने संतुलन को फिर से बना और पूरे युद्ध में बनाए रख अपने संतुलन को। यही कृष्ण अर्जुन को समझाने में लगे हुए हैं। तो law of balancing, art of balancing ये है। और जब आप जितना संतुलित अवस्था में रहेंगे उतना आपका योग बढ़िया होगा, उतना ध्यान अच्छा होगा, उतना ध्यान आपकी चेतना की गति ऊर्ध्वगामी होगी, अधोगामी नहीं ऊर्ध्वगामी होगी ऊर्जा की गति, जो शरीर में हमारी एनर्जी है, ऊर्जा है। तो बीमारियां हैं मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से असंतुलन के कारण है।
तो जब संतुलन की स्थापना हो जाएगी तो फिर समस्या नहीं रहेगी। तो इसलिए संतुलन की ओर बढ़ना और पूर्ण संतुलन, तीन गुणों की पूर्ण समता, यही योग है। तो योग वास्तव में योग करने के लिए हाँ निरोधात्मक क्रिया तो है, परंतु बाहर से कुछ छोड़ने की जरूरत नहीं है। बाहर से कोई कर्म कर्तव्य या अपने परिवार घर को छोड़ने की आवश्यकता अगर होता तो कृष्ण ऐसा क्यों कहते हैं, अनाश्रित कर्म फलम कार्यम कर्म करोति यह स सन्यासी च योगी, वही सन्यासी है और वही योगी है। तो योग का अंडरस्टैंडिंग डेवलप होनी चाहिए, एक समझ पैदा होनी चाहिए योग के विषय में। अगर वो नहीं होती है तो अब जो भी करना है करते रहो, वो योग नहीं है फिर। ठीक, तो योग को समझना जरूरी है। करने के बजाय आप योग करते हैं लेकिन समझते कितना है योग को। छोटी सी जुबान है, आदमी कह देगा हाँ मैं भी योग करता हूं, लेकिन समझ कितनी पैदा हुई योग के विषय में, आपने आपके अंदर कितनी समझ पैदा हुई, कितना समझ पाए, कितना समझ में आया योग क्या है। ठीक, तो महर्षि पतंजलि का जो साहित्य है वो समझाने का काम करता है, जिसे पतंजलि योग सूत्र कहते हैं, योग शास्त्र कहते हैं, योग दर्शन कहते हैं जिसको। तो वो समझाने का काम करता है, एक समझ पैदा करता है कि योग क्या चीज है। योग संतुलन है, योग मन की शक्ति है, और जब वो विकसित हो जाती है, जितना संतुलन विकसित होता है उतनी शक्ति का विकास होता है। और जो बहुत ज्यादा संतुलित रह सकता है उसके अंदर सिद्धियों का विकास होता है, वो सिद्ध बनता है। फिर सिद्धियों का विकास होता है। सिद्धियां कहीं से आती नहीं है, टपकती नहीं है या उतरती नहीं है, विकास होता है, डेवलपमेंट होता है, इवॉल्व होता है। वैसे तो सांख्य शास्त्र ही इवोल्यूशन की बात करता है, विकासवाद की बात करता है, तो योग भी यही है, सिद्धियों के विकास की बात करता है, सिद्धियां विकसित होती हैं। तो यह योगी के अंदर सिद्धियां विकसित होती हैं उसके अभ्यास से, उसकी साधना से, उसके निरोधात्मक क्रिया से। बिल्कुल विचारों का निरोध है, वृत्तियों का निरोध है, क्लेशों का निरोध है, लेकिन बाहर से कोई निरोध नहीं है। बाहर से कुछ छोड़ने की आवश्यकता नहीं है, बाहर से कुछ त्यागने की आवश्यकता नहीं है, और ना ही कोई लालसा है, कोई मानसिक गुलामी या कुछ ऐसी कमजोरी है जिसमें गुरु पद पाने की कमजोरी होती है। थोड़ा सा ये आजकल बोलना पड़ता है, लेकिन क्योंकि आजकल क्या है कि कथा वाचना और प्रवचन करना भी प्रोफेशन बनता जा रहा है। कुछ लोग सोचते हैं कि चलो भाई ये काम भी कर लेते हैं, इसमें भी तो पैसा आता है।
इसमें भी तो धन आता ही है। लोगों को क्या दे पाएंगे, नहीं दे पाएंगे, क्या है, कथाएं थोड़ी रट लेते हैं, करते हैं शुरू हम भी कथा। तो ऐसा भी देखने में आता है, इसलिए मैं कह रहा हूं हम भी गुरु बन जाते हैं। गुरु लोग बहुत पैसे कमाते हैं, उनके पास खूब चढ़ावा दान आता है, इतना बड़ा एम्पायर खड़ा कर लेते हैं, तो लोगों को लगता है कि हम भी कुछ बने, कुछ गुरु गुरु। लेकिन राजा जनक के अंदर ऐसी कोई लालसा नहीं है। सुखदेव मुनि उनका सम्मान करते हैं या नहीं करते, कोई फर्क नहीं पड़ता। बुरा मान गए, मान गए, जाओ भैया, बुरा मान गए तो। द्वारपाल ने जनक के पास गए और बोल दिया कि वो तो चले गए, तपस्वी जी चले गए, ठीक है चले गए, उनको जरूरत होगी तो आएंगे, लेकिन नियम तो वही होगा, सात दिन के बाद ही मिलेंगे। और सुखदेव मुनि दोबारा गए, और जब दोबारा गए तो द्वारपाल ने वही बात कही कि सात द्वार हैं और सात द्वारों से एक एक दिन गुजर कर तुम्हें पहुंचना है, तब राजा मिलेंगे, ऐसे तो मिलेंगे नहीं, ठीक है। तब जाकर सुखदेव को कुछ प्राप्त होता है, तब जाकर सुखदेव मुनि को कुछ प्राप्त होता है। फिर जो वो आगे बढ़ाते हैं, वो आगे बढ़ाते हैं और वो अपने शिष्यों को देते हैं, और उसे परंपरा बढ़ते बढ़ते आदि गुरु शंकराचार्य तक हम उस परंपरा को सुनते हैं। और उसके बाद दसनामी संप्रदाय, और फिर चलिए आप अब छोड़ दीजिए, मठ है, मठाधीश हैं, दसनामी सन्यासी संप्रदाय है, बहुत कुछ है, ठीक। लेकिन जो मूल विचारधारा है श्रीमद् भगवत गीता से निकलती है या अष्टावक्र महागीता से निकलती है, वह यही कहती है कि भाई वह ब्रह्म तत्व, उसका ज्ञान तुम्हें अपनी आत्मा को जानकर आत्मज्ञान के माध्यम से तुम्हें अपने भीतर ही होगा, कुछ छोड़ छाड़ कर नहीं होगा, कोई घर छोड़ देने से नहीं होगा, कोई परिवार छोड़ देने से नहीं होगा। तुम अपने अंदर योग की समझ पैदा करो और अभ्यास शुरू करो। समझ पैदा करो और अभ्यास शुरू करो, ठीक है। तो योगी बनने के लिए कोई ऐसा नियम नहीं है कि नारी मुई घर संपत्ति नासी, मुंड मुंडाए भय सन्यासी, मन न रंगाए रंगाए जोगी कपड़ा, दढ़िया बढ़ा के जोगी बन गई ले बकरा। क्यों? तो इस तरह की बात बुरा ना लगे किसी को, लेकिन संतों ने ऐसा लिखा, ऐसा कहा, समझाने के लिए लिखा, समझाने के लिए कहा कि वास्तव में जो चीज होना चाहिए वो ना होकर कुछ और ही होना शुरू कर देता है, और नाम के आगे कोई योगी जोड़ देता है, नाम के आगे कोई वेदांती जोड़ देता है।
ठीक है, तो वास्तव में वेदांती बने, वास्तव में कोई योगी बने तो अच्छी बात है, मात्र बाहर से सिर्फ नाम ही ना हो, वास्तव में बने, अपने गुण से बने, अपने ज्ञान से बने, ज्ञान से बने। गुण तो चलिए अलग विषय है, लेकिन ज्ञान से बने। ये गुण भी कई बार प्रदर्शन में आ जाते हैं, तो अपने ज्ञान से वैसा बने, अपनी समझ से वैसा बने, अपनी अंडरस्टैंडिंग से वैसा बने। तो वास्तव में योग की समझ को विकसित करना जरूरी है, योग की अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करना अपने भीतर जरूरी है, वो सबसे ज्यादा जरूरी। तो आप योगी बन पाएंगे, नहीं तो आप योगी नहीं बन पाएंगे। फिर वही कृष्ण वाली बात याद रख लीजिएगा, श्रीमद् भगवत गीता छठा अध्याय प्रथम श्लोक, अनाश्रित कर्म फलम कार्यम कर्म करोति यः स संन्यासी च योगी। ठीक, तो यही सूत्र है योगी बनने का। और महर्षि पतंजलि भी यही सूत्र देते हैं, योग चित्तवृत्ति निरोध, चित्तवृत्ति का निरोध करने वाला, अभ्यास वैराग्याभाम तन निरोधा, अभ्यास और वैराग्य में रहने वाला। अब वैराग्य का भी अर्थ यही है कि भाई विराग, वैरागी मतलब वैरागी है जिसने घर बार छोड़ दिया, घूम रहा है ऐसे ही भिक्षा मांगकर, तो वो वैरागी हो गया आपकी नजर में। जी नहीं, जिसने रागों का निरोध किया, रागों का निरोध मतलब वृत्ति निरोध ही है। जहां राग नहीं है वहां वैराग्य है, जहां राग नहीं, जहां अनुराग नहीं, जिसने उसका नियंत्रण किया, जिसने उसका संतुलन किया, संयम किया, संयम वैराग्य से ही संयम पैदा होता है, या कहिए संयम से वैराग्य होता है। ठीक, तो इसीलिए वैराग्य भी कोई ऐसा नहीं कि कुछ आपने छोड़ दिया तो वैरागी हो गए। जी नहीं, संयम से करिए ना, भोजन करिए संयम से करिए, सोइए संयम से रहिए, संसार में हर सुख को, हर भोग को संयम से भोगिए, कोई नुकसान नहीं पहुंचाने वाला, कोई बाधा नहीं बनने वाला, सब सहायक है, पूरी प्रकृति सहायता करती है, पूरी प्रकृति। महर्षि पतंजलि तो साफ साफ कहते हैं, प्रकृति ही मोक्ष, प्रकृति ही भोग और मोक्ष का कारक है। पूरी प्रकृति आपकी सहायता करेगी। आपके अंदर वो समझ विकसित होनी चाहिए कि वास्तव में योग क्या है। तो घर में भी आप रहते हुए आप हर चीज में योग है, खाने में भी योग है, सोने में भी योग है, परिवार में भी योग है, हर चीज में आप योग को विकसित कर लेंगे और संसार में रहते हुए एक संयम से, संतुलन से आप अपनी साधना को आगे बढ़ाते रहेंगे, योग करते रहेंगे। अन्यथा जो है, कहते हैं चौबे गए छब्बे बनने दुबे बनकर आए, चौबे गए छब्बे बनने दुबे बनकर आए। ठीक है, तो गए कि भाई बन जाएंगे हम भी कुछ, हमारा भी मठ बन जाएगा, हमारा भी एम्पायर खड़ा हो जाएगा, कुछ ऐसी कई महत्वाकांक्षाएं ऐसा लेकर निकल गए, हम भी कुछ बन लेते हैं।
ठीक, हम भी वेश धारण कर लेते हैं, तो ऐसी महत्वाकांक्षा लेकर लोग निकल जाते हैं, लेकिन होता फिर वही है, समस्या वहीं पर आ जाती है। तो ये चीज है, ये हमें समझने की आवश्यकता है। और योगी बनना कोई बाहरी विषय नहीं है। बाहर से कोई घर बार छोड़ देना या कुछ त्याग कर देना या कोई लिबास धारण कर लेना, यह कोई योग का विषय नहीं है। योग एक समझ है, उस समझ की विकसित, उस समझ को विकसित होना जरूरी है, वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप होना जरूरी है। अगर वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप होता है तो निश्चय ही आप योगी हैं, नहीं तो सब कुछ त्याग कर भी अगर वो समझ पैदा नहीं होती, घर बार छोड़कर भी वो समझ पैदा नहीं होती, जैसे सुखदेव मुनि के अंदर नहीं हुई, उनको राजा जनक के पास जाना पड़ा। तो समझ अगर सब कुछ साधु बन गए, घर भी छोड़ दिया, फिर भी समझ विकसित नहीं हुई कि योग क्या है, फिर भी अगर ये समझ विकसित नहीं हुई कि योग क्या है, तो फिर बड़ी दिक्कत वाली बात है। फिर फिर तो योगी बनना असंभव जैसा हो, योगी बनना तो मुश्किल जैसा हो जाए। ठीक है, तो यह हमें थोड़ा सा विचार कर लेना है, यह हमें थोड़ा सा समझ लेना है। तो योगी कैसे बने, क्या करें, क्या छोड़ना पड़ेगा, क्या त्यागना पड़ेगा? जी हाँ, बाहर से कुछ नहीं त्यागना, भीतर से जरूर त्यागना है। आसक्तियों को, वृत्तियों को से का निरोध जरूर करना है। ठीक, विक्रम सिंह एंड गौरव जी, चलिए जी, बहुत अभिनंदन आपका। जगत नारायण जी, कन्हाई कुमार जी, विक्रम सिंह जी, राजू पाल, हरि गंभीर शाह, अवनी प्रधान, बबीता धीमान जी, सतीश कुमार जी, उषा श्रीवास्तव, योगेंद्र पंडित जी, बहुत बहुत अभिनंदन। रामनिवास मीना, विवेक राघव, गौतम दास जी, माधुरी कोल्हे जी, रोमेश चोपड़ा जी, रमेश पेशवानी जी, परजी जी ठाकुर, रचना आर के, गोपाला जी, जलाराम रायका, स्मिता सावंत, अनिल कुमार, केशव झुंझुनवाला। क्या हमें अनंत काल से मोक्ष नहीं मिला? अनंत काल से क्यों कहते हो भाई? ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ काल से आपको, आप है जिसमें कि आपको मोक्ष नहीं मिला। इसमें अनंता काल जोड़ने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, भिखू कुचाड़िया जी, पिंटू वासवा जी, भीम सिंह मीना, रूपलाल विश्वकर्मा जी, राम प्रकाश, अजय सिंह शेखावत, अश्विन चौधरी, हरिओम आचार्य जी। हठ योग और राजयोग में क्या अंतर है? क्या राजयोगी हठ योगी से अधिक महान सिद्ध होते हैं? हठ योग और राजयोग में वास्तव में घटस्थ योग क्या है? घटस्थ योग। महर्षि घेरंड ने घेरंड संहिता में घटस्थ योग की चर्चा की। ठीक है, घटस्थ योग में घट, घट मतलब शरीर, शरीर को मजबूत करने के लिए इस ढांचे को, क्योंकि घट माने घड़ा भी होता है, तो जो घड़ा पक्का होगा ना, पानी उसी में टिकेगा, जो घड़ा कच्चा होगा उसमें पानी नहीं टिकेगा।
तो उनका, उनकी विचारधारा थी कि शरीर को सही करो, शरीर को शुद्ध करो, शरीर को संतुलित करो। ठीक है, पहले शरीर के अंदर संतुलन ले आओ तो बाद में मन और फिर बुद्धि, चित्त, आत्मा सब संतुलित होंगे। ठीक है, तो इसलिए घटस्थ योग का वर्णन महर्षि घेरंड ने किया है। अब घटस्थ योग में ही हठयोग हो जाता है। जब हम कोई आसन लंबे समय तक हठ पूर्वक लगाते हैं तो उसे हठयोग कह देते हैं। अब जो है राजयोग, तो घटस्थ योग का उद्देश्य भी, हठयोग का उद्देश्य भी राजयोग को प्राप्त होना है। शरीर को ऐसा बनाओ जिससे कि तुम ध्यान की गहराई में उतर सको। ये घटस्थ योग महर्षि घेरंड ने दिया और उसमें योगासन दिए, षटकर्म दिए, नेति धोती नौली बस्ती और कपालभाति त्राटक, ये छह क्रियाएं षटकर्म के अंदर आती हैं कि षटकर्म करो, इससे तुम्हारा शरीर ठीक रहेगा और तुम ध्यान अच्छा लगा पाओगे, साधनाएं अच्छी होंगी फिर। ठीक है, तो यह सारी बातें हैं, यह सारी बातें हैं यहां पर। तो चलो, तो ये है हठ योग राजयोग का मतलब। राजयोग ध्यान योग, अष्टांग योग जिसको कहा गया, वही राजयोग है। महर्षि पतंजलि जो योग की चर्चा कर रहे हैं तो वही राजयोग है, तो हमें करना चाहिए। ठीक, तो यही अंतर है हठ योग, राजयोग, घटस्थ योग। ठीक, योग साधना करते हैं तो सामिष आहार वर्ज्य है। जी हाँ, तामसी भोजन जो है, जो तामसी भोजन है वो निश्चय ही वर्जित होना चाहिए। उसमें नशा भी आता है, मांस मछली ही नहीं, नशा भी आता है। अब नशे की जितनी भी चीजें हैं शाकाहारी हैं, तंबाकू है, शराब है, सब तो शाकाहारी है, लेकिन वर्जित है क्योंकि तमोगुणी है, महत्व गुण का है। तो जिसके अंदर भी तमोगुण है, योग साधना के लिए उस पर थोड़ा प्रारंभिक साधकों के लिए ज्यादा, जो आगे बढ़ चुके हैं, जो सिद्ध हो चुके हैं और जिनकी साधनाएं परिपक्व हो चुकी हैं, ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, वो कुछ खा भी ले इधर उधर तो उनके लिए ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो प्रारंभिक साधक हैं उनको तो ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, सात्विक गुणों को ही अगर वो बढ़ावा देते हैं तो साधना में थोड़ी सहायता शुरू में मिलती है, लेकिन एक संतुलन बना के चलना होता है, यह भी ध्यान रखें। तमोगुण क्या बाधक है? जी नहीं, पूरी तरह से बाधक नहीं है। यह शरीर स्वयं तमोगुणी है, शरीर स्वयं जड़ तत्व है और तमोगुणी है। तो जब स्वयं तमोगुणी है तो उसी का आधार लेकर तो मनुष्य जीवन के आधार लेकर साधना होगी। हाँ, जहां पर हिंसा कर कर मांस खाने की बात है वहां पर हमें यथासंभव बचना चाहिए, क्योंकि वो तामसी भोजन हमारे मन को भी अशांत करेगा और अशांत करेगा मन को तो एक बाधा के रूप में ही सामने आएगा। थोड़ा सा इस पर जरूर ध्यान देना चाहिए। चलिए, हाँ, लेकिन एक बात और, अगर यह प्रश्न हुआ है कि योग साधना करते समय सामिष आहार वर्ज्य है क्या, तो अगर मान लीजिए कि किसी मजबूरी में, किसी विवशता में, जैसे कहते हैं कि एक बार गुरु गोविंद सिंह जी ने अपना घोड़ा ही मार के खा लिया, क्योंकि वो रेगिस्तान में चले गए अपने घोड़े को लेकर और कुछ था ही नहीं खाने के लिए चारों ओर, ठीक, तो प्राणों की रक्षा के लिए अगर कोई सामिष आहार लेता है तो वो धर्म की रक्षा ही मानी जाएगी, वहां धर्म भंग नहीं होगा। तो एक जो मान्यता ये आती है, अरे मैंने ये खा लिया, अरे मैंने लहसुन खा लिया, धर्म भ्रष्ट हो गया। धर्म इतना कमजोर है क्या कि लहसुन खाने से भ्रष्ट हो जाएगा? धर्म इतना कमजोर है क्या कि प्याज खाने से भ्रष्ट हो जाएगा? धर्म इतना कमजोर नहीं है, ठीक है। तो ये कहना बंद कर दीजिए कि आपने लहसुन खा लिया तो धर्म भ्रष्ट हो गया, प्याज खा लिया तो आपने खुद ही अपने व्यवहार में धर्म को इतना नीचा दिखा के रखा हुआ है। धर्म इतना कमजोर तत्व नहीं है कि लहसुन खा लोगे तो भ्रष्ट हो जाएगा, प्याज खा लोगे तो भ्रष्ट हो जाएगा, जी नहीं, ठीक। हाँ, तमोगुणी भोजन मन को चंचल करते हैं, मन में तामसिकता ज्यादा पैदा करते हैं, तो इसलिए योग साधना में बाधा उत्पन्न करते हैं या कर सकते हैं, करते ही हैं, मोटा मोटी ये मानिए। मैं इसलिए कर सकते भी बोल रहा हूं क्योंकि सिद्ध योगियों पर यह लागू नहीं होता, इसीलिए मैं बोल रहा हूं ये बात कि कर सकते हैं। उनके संदर्भ में बात बदलेगी थोड़ा सा, तो ये चीज है। तो अगर कोई किसी परिस्थिति में ऐसा कुछ खा लेता है तो इससे उसका धर्म भ्रष्ट नहीं होगा। अगर उसने खा लिया, उसका प्रायश्चित कर ले, ठीक है, उसका प्रायश्चित कर ले, एक दिन का उपवास रख ले, उसका प्रायश्चित हो जाएगा। नहीं तो अगर मांस भक्षण कर लिया है तो कम से कम कुछ मास तक, कुछ महीने तक वह जो है पक्षियों को, अगर पक्षियों का मांस खाया है, पक्षियों को दाना डाले और जीव जंतुओं को भोजन कराए, अपने कमाए हुए धन से, अर्जित धन से वह जीव जंतुओं की सेवा करे, तो उसका यह दोष जो उसके द्वारा हुआ है कर्म, उसका प्रायश्चित हो जाएगा। ठीक है, तो फिर प्रायश्चित कर लेना चाहिए अगर आपको लगता है कि ऐसा कुछ हो गया है। लेकिन यह कहना कि भाई लहसुन खा लिया तो धर्म भ्रष्ट हो गया, प्याज खा लिया तो धर्म भ्रष्ट हो गया, कहीं गलती से मान लो मीट मांस भी खा लिया तो धर्म भ्रष्ट हो गया, धर्म इतना कमजोर चीज नहीं है।
धर्म इतना कमज़ोर चीज़ नहीं है कि ऐसे भ्रष्ट हो जाएगा, ठीक है? तो ऐसे शब्दों का प्रयोग ना करें कि धर्म भ्रष्ट हो गया, ठीक? प्रायश्चित करो भाई, अगर आपसे कुछ ऐसा हुआ है, आपको लगता है कि गलती हो गई तो प्रायश्चित कीजिए, ठीक है? तो उसका एक अलग नियम है। तो यह हमें यह समझना चाहिए, लेकिन धर्म भ्रष्ट भ्रष्ट नहीं होता है। अगर व्यवस्था में कोई किसी के पास कोई ऐसी जगह में, कई बार हमारे फौजी भाई होते हैं जो कि जंगलों में, पहाड़ों में ड्यूटी पर होते हैं और कई बार उनके पास सही भोजन नहीं पहुँच पाता है। भोजन सरकार का काम है भोजन पहुंचाना, लेकिन कई बार देर से पहुँचता है, कई बार कुछ ऐसी समस्याएँ आती हैं, तो कई बार वो ऐसे भोजन पर निर्भर हो सकते हैं। समुद्र के अंदर, समुद्र के किनारे रहने वाले मछुआरे जिनकी खेती ही मछली मारना है, तो क्या वो योग साधना नहीं करेंगे? बताइए, क्या वो नहीं करेंगे? उनकी तो खेती ही मछली मारना है और खाते भी वही सब है वो, क्या करेंगे फिर वो? तो कहने का मतलब यह है कि तामसी भोजन निश्चय ही वर्जित है, तामसी भोजन नहीं करना चाहिए, लेकिन अपने विवेक से समझते हुए इसमें यह नहीं लगा देना चाहिए कि हम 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 थोड़ा सा खा लेंगे तो भाई चलो जी हमारा धर्म ही भ्रष्ट हो गया। थोड़ा सा खाने का भी मतलब नहीं है, मजबूरी में खा लेंगे तो, विवशता में खा लेंगे तो। हाँ, नहीं खाना चाहिए, यह बात सही है। अगर आप योग साधना के मार्ग पर आगे बढ़ना चाहते हैं तो नहीं खाना चाहिए, ठीक? नहीं खाएँगे तो आपका मन आगे बढ़ेगा, बहुत आसानी से आप योग साधना के मार्ग पर आगे बढ़ेंगे, बस इतनी सी बात है। लेकिन धर्म भ्रष्ट होने वाली बात ऐसी कोई बात नहीं होती है। अगर गलती हो गई है, कुछ आपको लगता है कि भाई मैंने मजबूरी में ही खाई है लेकिन खा ली है, तो आप उसका प्रायश्चित कर सकते हैं, ठीक है? चलिए, ललित गर्ग जी, गणेश पवार जी, कुलदीप कुमार जी, श्वेता कुमारी जी, कुलदीप कुमार जी, जरूर जिन्होंने यूट्यूब MEMBERSHIP कुछ लिया है वो संपर्क में रहा करें। श्वेता कुमारी जी, ओम तत्सत, कन्हई कुमार जी, ठीक है। पांच अग्नि कर्म कौन कौन से हैं, पहले एक बार मैं एक व्याख्यान में बता चुका हूं, अभी इन पांच अग्नियों को लेंगे तो विषय लंबा हो जाएगा, तो आप खुद से भी विचार कर सकते हैं कि पांच अग्नि कर्म कौन कौन से हो सकते हैं। कभी लेकिन इस पर चर्चा कर देंगे, वीडियो इसके ऊपर लाएँगे और इस पर चर्चा कर देंगे, ठीक है, पूरे अच्छे से। तो ये चीज है, लेकिन अभी इसकी सारी व्याख्या करेंगे तो थोड़ा समय लंबा जा सकता है। तो चलिए, अजीत अपराजित जी, बहुत अभिनंदन। शिव ए के भट्ट जी, चंद्रमा से मन के संबंध है, इसका क्या तात्पर्य है? बिल्कुल है।
ठीक है, इसका क्या तात्पर्य वाली बात नहीं है, मन से संबंध है, प्रैक्टिकल संबंध है मन के साथ, क्योंकि आपका मन कोई बाहरी चीज नहीं है। मन जो बना है वह प्रकृति का ही अंग है मन, और प्राकृतिक तत्वों से ही बना हुआ है। तो ग्रहों का प्रभाव हमारे जीवन पर है, तो चंद्रमा का प्रभाव सबसे अधिक मन पर है, मन का कारक है। ठीक, शिव महर्षि वाल्मीकि जयंती की सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, सभी को हार्दिक शुभकामनाएं जी। अर्जुन चौहान जी, प्रभात सोनी गुरुजी प्रणाम। गुरुजी वंश गोत्र क्या होता है, कृपया कुछ बताने की कृपा करें। अध्यात्म से अलग विषय है, मिलेगा, आपने ये विषय दिया है तो फिर आगे हम कोशिश करेंगे कि वंश गोत्र, गोत्र ऋषियों से होता है, ऋषियों के नाम पर हमारे गोत्र होते हैं। हो सकता है कि हमारी जाति अलग हो, हो सकता है कि कोई ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, कोई यादव हो, लेकिन हो सकता है कि एक ही गोत्र के हों सारे के सारे। ठीक है, एक ही गोत्र के हों सारे के सारे, ऐसा हो सकता है। तो गोत्र ऋषियों ऋषि मुनियों से लिया जाता है और सगोत्रीय विवाह मना किया जाता है। एक बार के लिए आप विजातीय विवाह कर सकते हैं, परंतु सगोत्रीय विवाह बिल्कुल मना किया जाता है। मान लीजिए विजातीय भी है, अगर दो अलग अलग जाति के लोग के बीच में विवाह संबंध हो रहा है तो सगोत्रीय नहीं होना चाहिए। ठीक है, सगोत्रीय नहीं होना चाहिए। ठीक, तो इसका ध्यान दिया जाता है। तो यह है, लंबा विषय है ये, कभी और गोत्र के विज्ञान पर आएंगे। चलिए, रजनेश बर्फानी जी, ओम तत्सत परम प्रकाश, ओम परम परम शांति, ओम इज लव, ओम नमः शिवाय। ठीक है, अश्विन चौधरी जी, शर्मानंद, ठीक, पंडित शर्मानंद, पंडित शिव, अश्विन चौधरी। विष्णु पुराण में लिखा है कि श्री हरि विष्णु ही परम ब्रह्म है। आचार्य जी, ब्रह्म और परम ब्रह्म में क्या अंतर है? श्री हरि विष्णु ही परम ब्रह्म है। क्या एक लाइन में लिखा है? उसके आगे पीछे भी बहुत कुछ लिखा होगा। ठीक है, तो कहीं पर एक लाइन पढ़ पढ़ लेने से वो उसको प्रमाण नहीं माना जाएगा। शिव महापुराण में लिखा है कि शिव ही ब्रह्म है, तो शिव महापुराण को गलत साबित कर दे और विष्णु पुराण को सही साबित कर दिया जाए, क्या कहना चाहते हैं? ठीक है, लेकिन फिर शिव महापुराण में शिव तत्व की चर्चा की हुई है और ब्रह्म को फिर समझाया हुआ। शिव ही कहते हैं कि तुम मुझे नहीं जानते, सती से कहते हैं कि सती तुम मुझे नहीं जानती है। कौन से शिव थे जिसको नहीं जानती है? वो कौन से कृष्ण है जिसको अर्जुन नहीं जान रहा है, खड़ा होकर भी नहीं देख रहा। कृष्ण कह रहे हैं ना तो माम शक्य से द्रष्टु मननेव शिव चक्षुषा, तू मुझे इन चक्षुओं से देख नहीं सकता। फिर कौन से विष्णु, कहाँ के विष्णु, कहाँ है विष्णु, देखे हो कभी क्या?
ठीक है, एक बार वारा-, वाराणसी में, काशी में स्वामी विवेकानंद पहुंचे तो वहां पर स्वामी विवेकानंद ने देखा कि दो ब्राह्मण आपस में लड़ रहे हैं, एक शैव मत से एक वैष्णव मत से, दोनों झगड़ा कर रहे हैं कि भाई शिव बड़े तो विष्णु बड़े, शिव ब्रह्म तो विष्णु ब्रह्म, कौन ब्रह्म, झगड़ा किए जा रहे हैं। स्वामी विवेकानंद जी ने कहा कि भाई तुमने आज तक कभी शिव को देखा, शिव को जाना, क्या शास्त्रों का वैसा अध्ययन है? तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमने तो शिव को देखा जाना नहीं। उसने कहा विष्णु को भी मैंने देखा जाना नहीं, तो काहे के लिए फिर लड़े जा रहे हो, परेशान हुए जा रहे हो? ठीक है, तो पहले तो यह विषय को समझिए, फिर यह प्रश्न करिए। तो यह है समझने का विषय। ब्रह्म, शिव, विष्णु ही ब्रह्म है, कृष्ण ही ब्रह्म है, शिव ही ब्रह्म है, आदि गुरु शंकराचार्य ही ब्रह्म है। मैं तो कहता हूं अश्विन चौधरी जी ब्रह्म है, अश्विन चौधरी ही ब्रह्म है। ठीक है, तो ब्रह्म क्या नहीं है? सर्वव्यापी है, सर्वगत है। फिर जो कुछ है सब उसी से है और उसी में है। जो कुछ है सब उसी से है, वो उसी में है। तो बार बार एक थोड़ी सी यह बात जो है जबरदस्ती की बात लगती है फिर कि विष्णु ही ब्रह्म है तो शिव ही ब्रह्म है तो कृष्ण ही ब्रह्म। अभी तो चर्चा हुई कि कृष्ण ब्रह्म है या योगी है। सुनिए उसको दोबारा रिपीट कर करके सुन लीजिए, बार बार सुन लीजिए। ठीक है, तो प्रकाश सिंह वघेला जी, नीति सिन्हा जी बहुत बहुत अभिनंदन, वीना जी बहुत बहुत अभिनंदन, सोमनाथ शिंदे जी, अजीत अपराजित जी, हमारे मन योगेश्वर बना कैसे पता चला? हमारे मन योगेश्वर बना कैसे पता चलेगा? कृपया क्लियर करने की कृपा करें। हमारे मन योगेश्वर बना कैसे पता चलेगा? खाना खाओगे कोई बाहर से बताने आएगा कि पेट भर गया? पेट भरेगा तो स्वयं पता चलेगा कि पेट भर गया, आप खाने की जरूरत नहीं है। तो खाना खाओगे तो कोई बाहर का आदमी बताएगा कि भाई पेट भर गया, रहने दो? जी नहीं, आपको खुद पता चलेगा कि पेट भर गया। ठीक है, शंकर राजपूत बहुत बहुत अभिनंदन। सविता नायक, आज पूर्णिमा को पूर्णता का ज्ञान प्रदान किया। जी हाँ, शरद पूर्णिमा है, शरद पूर्णिमा की सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। लेकिन रात्रि का मुहूर्त तो 19 तारीख को ही था, दिन का मुहूर्त 20 तारीख को था। तो सबको बहुत बहुत शरद पूर्णिमा का बहुत अभिनंदन। शरद पूर्णिमा की खीर आप लोग जरूर खाएं और शरद पूर्णिमा के दिन जो है खीर खाने का एक बहुत नियम है, बहुत अच्छा नियम है और औषधीय गुण होता है। चंद्रमा के अंदर शरद पूर्णिमा में औषधीय गुण होता है।
ठीक, तो उस औषधीय गुण का लाभ उठाना चाहिए, चंद्रमा की रोशनी में बैठना चाहिए और चंद्रमा की रोशनी में बैठकर खीर खानी चाहिए। ठीक, ये है। तो चलिए, और खासकर जो दमा के रोगी या फिर कफ विकार से संबंधित जो रोग होते हैं उनको दूर करता है। खीर के साथ आप पीपल के छाल का चूरन लेकर खीर में मिला लीजिए, ठीक है, तो और फायदा होगा और लाभ होगा। खीर को पूरी शुद्धता से बनाइए, चीनी में मत बनाइए, गुड़ में बनाइए, गाय के दूध में बनाइए, चिड़वे में बनाइए, मिट्टी के बर्तन में बनाइए, धातु के बर्तन में मत बनाइए, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी बातें शरद पूर्णिमा से संबंधित। चलिए, क्या चित्त की वृत्तियां ही केवल मन है? जो वृत्तियां हावी हो जाती हैं वही मन है। शंकर राजपूत, कोजागरी पूर्णिमा का क्या इंपॉर्टेंट है? यही बता तो दिया, अभी हो गया, ठीक ना, इंपॉर्टेंट चर्चा हो गई। शरद पूर्णिमा के दिन जो चंद्रमा है वह पृथ्वी के नजदीक आ जाता है, काफी नजदीक, सबसे कम दूरी रहती है चंद्रमा पृथ्वी की, और चंद्रमा से अमृत बरसता है, अमृत। आज के दिन ही भगवान शिव ने चंद्रदेव को अमृत दिया था, जब शुक्राचार्य के श्राप से, जब कहते हैं कि शुक्राचार्य नहीं, क्षमा करें, प्रजापति दक्ष, प्रजापति दक्ष के श्राप से चंद्र को क्षय रोग लग गया था, तो उस समय उन्होंने शिव आराधना की, शिव उपासना की, और शिव आराधना और शिव उपासना के लिए जो है वह शिव आराधना शिव उपासना के लिए वह जब आराधना करते हैं, शिव, शिव प्रसन्न होकर शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रदेव को अमृत प्रदान करते हैं, सोम देते हैं। तो आज के दिन चंद्रमा से अमृत बरसता है, आज के दिन चंद्रमा से अमृत बरसता है शरद पूर्णिमा में, ऐसी मान्यता है। अत्यधिक चंद्रमा आयुर्वेद का देवता है, औषधीय गुणों का देवता है, इसलिए उसमें औषधीय गुण विद्यमान होती है। गोपाल चौधरी जी, ब्रह्म ज्ञान कहाँ मिलेगा? भैया ब्रह्म ज्ञान तुम्हारे भीतर मिलेगा और कहीं नहीं मिल सकता, कोई दे भी नहीं सकता। जो भी देगा तुमको मार्ग देगा। क्या देगा? मार्ग। ब्रह्म ज्ञान कोई नहीं दे सकता, और तुम कभी ब्रह्म ज्ञानी हो नहीं पाओगे, क्योंकि जिस दिन उपनिषद कहते हैं कि जिसने ये घोषणा किया कि मैं ब्रह्म ज्ञानी हूं, इसका मतलब उसे ब्रह्म का ज्ञान है ही नहीं, ठीक ना। जिसने घोषणा किया कि मैं ब्रह्म ज्ञानी हूं, उसे ब्रह्म का ज्ञान है ही नहीं। ये शास्त्र प्रमाण है इस बात का, अपनी मर्जी से नहीं बोल रहा हूं। उपनिषद ऐसा कहते हैं कि जिसने घोषणा किया कि मैं ब्रह्म ज्ञानी, उसे ब्रह्म का ज्ञान ही नहीं है, क्योंकि जिसको ज्ञान हुआ वो घोषणा ही नहीं करेगा। क्यों नहीं? वो जान जाएगा कि ब्रह्म तो अनंत है, तो वह यह घोषणा करने लायक नहीं है कि उसे ब्रह्म ज्ञान है।
ठीक है, तो यह हमें समझना पड़ेगा, इस रहस्य को समझना पड़ेगा। तो ब्रह्म अनंत है तो उसने उसका थोड़ा सा अनुभव किया है, ना कि उसे पूरा ब्रह्म का ज्ञान हो गया है। ठीक, तो ब्रह्म ज्ञान कहीं नहीं मिलेगा, ब्रह्म ज्ञान तुम्हें तुम्हारे भीतर मिलेगा, स्वयं में मिलेगा, तुरीय तुरीय अवस्था से मिलेगा। जब तुम तुरीय अवस्था को प्राप्त हो जाओगे, चतुष्पाद को प्राप्त हो जाओगे, चौथी अवस्था को प्राप्त हो जाओगे, तब तुम्हें आत्मज्ञान होगा। ठीक, तो ये जी वो तुम्हें तुम्हारे अंदर ही मिलेगा। दूसरा कोई तुम्हें मार्ग दे सकता है, कुछ उपासना बता सकता है, कुछ साधना बता सकता है, तुम्हें ब्रह्म ज्ञान कोई दे भी नहीं सकता है। ठीक है, चलिए तो आगे चलते हैं और तथ्यों को समझते हैं। बाकी क्या शास्त्र कहते हैं, शास्त्र सम्मता क्या है, वो समझना चाहिए, जानना चाहिए, तभी विषय स्पष्ट होते हैं। और चलिए इसी के साथ विराम देंगे, कल फिर नौ बजे चर्चा लेकर आएंगे। जो DHYAN YOG का COURSE करना चाहते हैं उनतीस अक्टूबर, उनतीस अक्टूबर से वो DHYAN YOG का COURSE कर पाएंगे। तो जिनको ज्वाइन करना है ऑनलाइन COURSE, वह जिनको ऑफलाइन करना है तो वो तो बात करेंगे, फिर उनको बताया जाएगा किस समय वो आएंगे या किस समय नहीं आएंगे, उनको मैसेज दिया जाएगा फिर। बाकी ऑनलाइन जो COURSE है, अभी तो ऑनलाइन ही है, अभी ऑफलाइन पीछे हुआ है, ऑफलाइन COURSE हुआ है, अभी कुछ लोग आए और उन्होंने ऑफलाइन COURSE किया, लेकिन अभी ऑफलाइन COURSE का कोई आगे का समय निश्चित नहीं है, तो इसीलिए ऑनलाइन COURSE उनतीस अक्टूबर से है और आप उसे उसका लाभ उठाइए, आप उसको जानिए, क्योंकि ऑफलाइन में तो आपको आना पड़ेगा, ट्रेन का टिकट, फ्लाइट का टिकट, ये सब करके आपको पहुंचना पड़ेगा, आपको आना पड़ेगा, तो यहाँ से प्राप्त करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें चलेंगी, प्रक्रिया चलेगी। ठीक है, ऑफलाइन ऑनलाइन आप वहीं से बैठे बैठे लाभ उठाइए। ऑनलाइन पूरा करने के बाद भी आपको समय मिले तो आ सकते हैं, मेरे पास बैठकर साधना कर सकते हैं। लोग इसका, इसका लाभ उठा रहे हैं, ऑफलाइन का भी लाभ उठा रहे हैं। ठीक है, तो ऑफलाइन का भी आजकल लोग लाभ उठा रहे हैं, तो आप भी लाभ उठा सकते हैं। ठीक है, तो ऑनलाइन करने वाले जिन्होंने ऑनलाइन पूरा कर लिया है वो भी आ रहे हैं कि हम एक दिन के लिए आ जाते हैं, दो दिन के लिए आ जाते हैं और साधना करेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ है। तो चलिए, यह विषय है, तो यह हम समझें और इसको समझ कर चलें और ज़रूर ज़रूर DHYAN YOG को समझकर DHYAN YOG का COURSE कर कर लाभान्वित हों, इसका पूरा पूरा लाभ उठाएं। तो इसी के साथ विचारों को विराम देते हैं। बहुत बहुत आभार आप सभी का।